नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार विष्णु न्यूज़ में। दोस्तों, आज उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती इसकी जो संभावित कट ऑफ है, उस कट ऑफ का पूरी तरीके से आज विश्लेषण मैं इस वीडियो में करने वाला हूं कि भाई जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, महिला, तो मतलब जो कैटेगरी वाइज सभी का जो संभावित कट ऑफ है वो आपका कितना रह सकता है। ठीक है, ये आपका है संभावित कट ऑफ, इसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहली बात तो जैसा कि आप देख रहे होंगे कि 150 प्रश्न, 150 प्लस प्रश्न लाने वाले कुछ छात्र इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। उनका जो स्क्रीनशॉट है, उनका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है, वो वायरल हो रही है। ठीक है, देखिए इस चीज़ पर उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड एक्शन तब लेगा जब ले लेगा, ये काम उसका है। बाकी अगर देखिए इतने प्रश्नों को सही करने वाले छात्र अगर हैं भी तो वो कितनी ज़्यादा संख्या में हैं ये भी अभी किसी को नहीं पता। ठीक है, वो अगर 100 के आसपास हैं, 200 हैं, 400 हैं, ये जो है एक जांच का विषय है। ठीक है, और ये जो है पुलिस भर्ती बोर्ड का कार्य है। जब पुलिस भर्ती बोर्ड इस चीज़ पर एक्शन लेगा वो ले लेगा, ये कार्य उसका है। ठीक है, तो हम इसके आगे बात कर लेते हैं। हम बात करते हैं कि भाई दरोगा भर्ती का जो संभावित कट ऑफ है कैटेगरी वाइज वो क्या रह सकता है। ठीक है, और ये जो कट ऑफ मैं आपको बता रहा हूँ ये बहुत सारे छात्रों का जो सर्वे है उसे करने के बाद आपको बता रहा हूँ, और उसमें काफ़ी पढ़ने वाले छात्र भी हैं, अच्छे छात्र भी हैं और मीडियम भी हैं। ठीक है, तो हर तरह का छात्र मैंने इस कट ऑफ में शामिल किया है और उनसे ही पूरा रिव्यू लेकर आपके सामने इस कट ऑफ को मैं देने वाला हूँ। देखिए, अगर हम बात करें संभावित कट ऑफ की, तो दरोगा भर्ती में जो संभावित कट ऑफ है किसका, सबसे पहले बात करता हूं अनरिजर्व्ड का, जनरल कैटेगरी का। अगर मैं अनरिजर्व्ड की बात करूं तो आप ये मानकर चलिए 107 प्रश्न से 111 प्रश्न, ये कट ऑफ रहने वाला है जनरल कैटेगरी का। ठीक है दोस्तों, 107 प्रश्न से 112 प्रश्न। आगे चलते हैं, अब हम लेते हैं कट ऑफ ओबीसी का, अदर बैकवर्ड कास्ट। अगर ओबीसी की बात करें तो इसमें कट ऑफ जो रहने वाला है वो रहेगा 101 प्रश्न से 105 प्रश्न। ठीक है दोस्तों, 101 प्रश्न से 105 प्रश्न। आगे चलते हैं, अगला जो कट ऑफ है आपका वो होगा ईडब्ल्यूएस का। ठीक है, और जो ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ रहने वाला है वो आपका रहेगा लगभग लगभग ओबीसी के बराबर, एक आध प्रश्न कम हो सकता है या बढ़ सकता है। तो हम इसको लेकर चलते हैं 100 प्रश्न से 104 प्रश्न, ये कट ऑफ रहने वाला है ईडब्ल्यूएस का। ठीक है दोस्तों, बाकी देखिए सोशल मीडिया पर बहुत सारे इस तरह के नंबर भी चल रहे हैं कि भाई किसी छात्र के एक सौ उनसठ प्रश्न भी सही हैं, किसी के एक सौ अट्ठावन प्रश्न भी सही हैं। देखिए पढ़ने वाला जो छात्र है वो इस तरह से स्कोर नहीं कर सकता, ये तो केवल एक हवाई बातें हैं। हालांकि इतना स्कोर है लेकिन ये जांच का विषय है, ठीक है, और इन पर जांच होनी चाहिए और इन छात्रों को बाहर किया जाना चाहिए। ठीक है, और आपको बता दूं पूरी परीक्षा को रद्द करना ये भी सही नहीं होगा। तो इसमें जो है 140 प्रश्न प्लस करने वाले जो भी छात्र हैं उनकी परीक्षा दोबारा हो, या 140 प्रश्न से ऊपर सही करने वाले छात्र किन-किन सेंटरों पर उन्होंने परीक्षा दी है उन सेंटरों की जांच की जाए, ये एक सही तरीका है। और बाकी देखिए पुलिस भर्ती बोर्ड है, जानता है अच्छे से उसे क्या करना है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला जो कट ऑफ मैं आपको बता रहा हूं वो है एससी कैटेगरी का। अगर एससी की बात करूं तो 92 प्रश्न से 96 प्रश्न भैया जिसके भी सही हैं वो अपना फिजिकल की तैयारी कर सकता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला कट ऑफ आपका है एसटी कैटेगरी का। तो एसटी की अगर बात की जाए तो 79 प्रश्न से 83 प्रश्न, ठीक है, ये कट ऑफ रहने वाला है एसटी का। आगे चलते हैं, अगला कट ऑफ लेते हैं महिला कैटेगरी का। अगर महिला कैटेगरी की बात करें तो इसमें जो कट ऑफ रह सकता है 93 से 97 प्रश्न रह सकता है। ठीक है दोस्तों, तो जिस जिस कैटेगरी का मैंने आपको कट ऑफ बताया है, चाहे वो यूआर हो, ओबीसी हो, और आपका ईडब्ल्यूएस हो, एससी हो, एसटी हो, महिला हो, अगर आपके इतने नंबर, इतने प्रश्न सही हो रहे हैं तो आप जो है फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। ठीक है, इतने पर आपका सिलेक्शन जो है फाइनल सिलेक्शन हो जाना चाहिए। और ये जो सर्वे आपको बता रहा हूं मैं, ये बहुत सारे छात्रों से रिव्यू लेकर ही आपके सामने मैंने कट ऑफ पेश किया है। तो इतने अगर आपके बैठ रहे हैं तो आपका इसमें सिलेक्शन हो जाना चाहिए। तो दोस्तों ये हो गया आपका उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती का संभावित कट ऑफ क्या रह सकता है उसके बारे में एक सटीक विश्लेषण। और इस भर्ती के संबंध में या किसी परिणाम के संबंध में कोई भी जानकारी मुझे मिलती है तो आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों आपकी इसके बारे में क्या राय है वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।